नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। सुप्रीम कोर्ट में झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने ईडी के खिलाफ जबरदस्त दलील दी है। दूसरी तरफ झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को इन पचड़े से बाहर निकालने के लिए धाकड़ वकील कपिल सिब्बल ने भी मोर्चा संभाल लिया है। उन्होंने भी जबरदस्त दलील देते हुए कह दिया है कि जो केस झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन के खिलाफ बनाया जा रहा है उसमें कोई दम ही नहीं। ठीक इसी तरीके के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन के खिलाफ याचिका खारिज कर दिया है और अब ठीक वही मामला फिर से सामने आ गया है। दोनों केसों के बारे में अभी हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आप यह समझिए कि झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने ईडी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में क्या दलीलें पेश की हैं, क्योंकि इस वक्त जो ईडी के चीफ हैं संजय मिश्रा, जो सरकार के चहेते हैं, उनका कार्यकाल तो समाप्त होने वाला है, लेकिन उससे पहले पहले ईडी चीफ संजय मिश्रा चाहते हैं कि हेमंत सोरेन को जितना परेशान कर सके कर दें। और इसके बाद तो सुप्रीम कोर्ट में झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने पहले ही ईडी चीफ के खिलाफ, पूरे ईडी के ऑफिसर्स के खिलाफ मामला बना दिया और कहा कि ये लोग साजिशन इस सरकार को अस्थिर करना चाहते हैं। ईडी का पूरा चिट्ठा खोलकर उन्होंने वहां रख दिया है। तो आइए शुरू करते हैं कि क्या सब दलीलें दी गई हैं। देखिए जरा अपने स्क्रीन पर प्रभात खबर ने रिपोर्ट दी है। मुख्यमंत्री द्वारा दायर Rit petition में पीएमएलए 2002 की धारा 50 और तिरसठ की वैधता को चुनौती दी गई है। याचिका में कहा गया है कि पीएमएलए का यह प्रावधान संविधान द्वारा दिए गए मौलिक अधिकारों के खिलाफ है। आईपीसी के तहत किसी मामले की जांच के दौरान जांच एजेंसी के समक्ष दिए बयान की मान्यता कोर्ट में नहीं है, लेकिन पीएमएलए की धारा 50 के तहत जांच के दौरान एजेंसी के समक्ष दिए गए बयान की कोर्ट में मान्यता है। पीएमएलए की धारा 19 के तहत जांच एजेंसी को धारा 50 के तहत बयान दर्ज करने के दौरान ही किसी को गिरफ्तार करने के अधिकार हैं। इससे पूछताछ व धारा 50 के तहत बयान दर्ज कराने के लिए समन जारी होने पर लोग डरे रहते हैं, क्योंकि ईडी के पास गिरफ्तारी की एक शक्ति दे दी गई है कि पूछताछ के दौरान ही अरेस्ट कर लिया, और अब एक मुख्यमंत्री को आप बार-बार समन भेजकर परेशान कर रहे हैं, उन्हें डरा रहे हैं कि हम आपको गिरफ्तार कर सकते हैं। ऐसे में ईडी के खिलाफ ही सीएम सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट में मामला बना दिया और अब इस मामले में जबरदस्त सुनवाई होगी, क्योंकि जो दलीलें दी गई हैं वो ईडी के खिलाफ केस को और मजबूत कर रही है। आगे जरा देखिए अपने स्क्रीन पर क्या कुछ कहा गया है।
सीएम ने पिटीशन में कहा है कि ईडी ने उन्हें पहले अवैध खनन के सिलसिले में समन जारी किया था। इस समन के आलोक में वह ईडी के समक्ष हाजिर हुए, अपना बयान दर्ज कराया, अपनी और पारिवारिक संपत्तियों का ब्यौरा दिया। उनकी और उनके परिवार की सारी संपत्ति आयकर में घोषित है। याचिकादाता से जिन संपत्तियों का ब्यौरा मांगा जा रहा है वह सीबीआई को भी दिया जा चुका है। इसके बावजूद ईडी ने उन्हें फिर समन भेजा है। यानी कि सारी जानकारियां दे दी गई हैं। और जो अवैध खनन का मामला है इसमें कपिल सिब्बल ने जो दलील दी है वो हम आपको आगे बताएं। क्योंकि खनन से जुड़े आवंटन का मुद्दा बना है कि सीएम सोरेन ने अपने परिवार के लोगों को या अपने नाम पर खनन आवंटित कर लिया। उस मामले में भी अगर कोई घोटाले की बात होती तो इसमें केस बहुत बड़ा बन सकता था। अगर आवंटन हुआ है बावजूद इसके कोई घोटाला नहीं हुआ है तो केस किस तरीके से खींचा जा रहा है, इस मामले में बहस हाई कोर्ट में चल रही है। खैर, यहां देखिए आगे क्या कहा गया है। उन्होंने कहा कि याचिकादाता का यह अधिकार है कि उसे यह बताया जाए कि उसे किस कथित अपराध के सिलसिले में साक्ष्य देने की जरूरत है, पर इसकी जानकारी नहीं दी जा रही है। यह समन पीएमएलए के मूल उद्देश्य के खिलाफ और गैरकानूनी है। साथ ही याचिकादाता को संविधान के अनुच्छेद 14, 19 और 21 के तहत मिले मौलिक अधिकारों के खिलाफ है। और इस मामले में आपको याद होगा, हमने इससे पहले भी रिपोर्ट दिखाई है, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस दीपक गुप्ता ने पीएमएलए पर सवाल खड़े किए हैं और ईडी के कार्रवाई को लेकर भी सवाल खड़े किए कि ईडी किसी को टारगेट करती है, उसे गिरफ्तार करती है, सलाखों के पीछे डाल देती है, केस 6 से 8 साल तक चलता है, लेकिन इस मामले में जो कन्विक्शन है वो हो नहीं पाता। ऐसे में कोई भी जेल में बंद व्यक्ति अपने मौलिक अधिकार यानी स्वतंत्रता के अधिकार को लेकर कोर्ट में सवाल खड़े कर सकता है कि उनके स्वतंत्रता के अधिकार को क्यों कुचला जा रहा है जब इस केस में 8 साल का वक्त लग रहा है। अगर ऐसा कुछ है तो ईडी को तुरंत इस मामले में क्लियर कर लेना चाहिए। वैसे साक्ष्य सबूत आप पेश करें और इस मामले में या तो सजा दें या तो बाहर करें, लेकिन 8-8 साल तक मामला चलेगा। इस पर जस्टिस दीपक गुप्ता ने सवाल खड़े किए थे। अब देखिए ठीक यही मामले को उठाकर पीएमएलए में जो प्रावधान है उससे कैसे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, सीएम सोरेन ने ईडी के खिलाफ मामला सुप्रीम कोर्ट में डाल दिया है। आगे देखिए उन्होंने खुलकर कहा है कि ये जो कार्रवाई हो रही है ना, वो राजनीतिक द्वेष में हो रही है। यह बताया गया है कि याचिका में ईडी द्वारा बार बार समन जारी किए जाने को राजनीतिक विद्वेष से की गई कार्रवाई का नाम दिया गया है। इस मामले में यह भी कहा गया है कि उन्हें झूठे और मनगढ़ंत मामले में हिरासत में लेने की धमकी देकर सत्ताधारी दल से हाथ मिलाने के लिए मजबूर किया जा रहा है। याचिका में ईडी द्वारा जारी किए गए समन को स्थगित करने और याचिका के निष्पादित होने तक समन के आलोक में पीड़क कार्रवाई नहीं करने का आदेश देने का अनुरोध भी किया गया है।
अब इस मामले में जब सुप्रीम कोर्ट में माननीय जज साहब सुनवाई करेंगे तो इन पहलुओं को जरूर ध्यान में रखेंगे और कई ऐसे जजों की राय को भी विचार में लाया जाएगा कि कैसे ईडी पीएमएलए की शक्तियों का दुरुपयोग करने में लगा है और कैसे विपक्ष के नेताओं को तोड़ने के लिए, उन्हें सत्ताधारियों के साथ मिलाने के लिए या फिर दूसरे के सरकार को अस्थिर करने के लिए साजिशें रचने लगता है। इन सब आरोपों में कितना दम होगा जज साहब तय कर लेंगे। और सीएम सोरेन ने जिस तरीके से ईडी के खिलाफ मोर्चा खोला है उसकी चर्चा इस वक्त पूरे देश में हो रही है। जहां जहां देश के अलग अलग राज्यों में विपक्ष शासित जो सरकारें हैं उन सबको ईडी परेशान कर रही है, उन सबको एक संजीवनी मिल रही होगी कि कोई तो है जो ईडी के गलत नीतियों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है। अब इस मामले में अवैध खनन से जो जुड़ा मामला है उस पर सुनवाई हाईकोर्ट में भी चल रही है और वहां सीएम सोरेन के लिए कपिल सिब्बल मोर्चा संभाले हुए हैं। क्या कुछ वहां हुआ है, आइए देखते हैं। न्यूज 18 ने लिखा है, खनन पट्टा प्रकरण झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई, कपिल सिब्बल ने रखा सीएम हेमंत सोरेन का पक्ष। जानिए क्या है अपडेट। तो चलिए हम आपको अपडेट ही सीधे बताते हैं। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन और उनके करीबियों को खनन पट्टा दिए जाने के मामले में झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। मामला करीबियों से हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन और साली की company Sohrai livestock private limited को चान्हो में 11 एकड़ भूमि एसटी कोटे से आवंटन से जुड़ा है। सीएम की ओर से वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने पक्ष रखते हुए कहा कि सीएम के खिलाफ एक ऐसे ही मामले को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है, लिहाजा यह याचिका सुनवाई योग्य नहीं है। न्यूज 18 ने इस मामले में लिखा है कि सुनवाई के दौरान सीएम हेमंत सोरेन की ओर से अधिवक्ता कपिल सिब्बल वर्चुअल माध्यम से जुड़े और अपनी दलील रखी। वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले का हवाला दिया जिसमें सीएम हेमंत सोरेन को लेकर ठीक ऐसे ही एक मामले में दायर जनहित याचिका को खारिज कर दिया गया है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में सीएम हेमंत सोरेन के खिलाफ जिस जनहित याचिका को खारिज किया गया था वह मामला भी सीएम हेमंत सोरेन और उनके करीबियों को खनन पट्टा आवंटन से जुड़ा हुआ था। अब देखिए इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था। सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि जो याचिकाएं डाली जा रही हैं वो कहीं ना कहीं सीएम हेमंत सोरेन से खुन्नस निकालने के लिए डाली जा रही हैं, क्योंकि जो व्यक्ति याचिका करता है उनके संबंध सीएम साहब से मधुर नहीं है। और ऐसे में जो याचिकाएं हैं अगर उसमें कुछ गड़बड़ियां होती, अगर वो पट्टा जो बांटा गया, प्रकरण जो बताया जा रहा है कि फैमिली वाले लोगों को दे दिया गया है, उस मामले में अगर फैमिली ने उस पट्टे के साथ कोई घोटाला कर दिया होता तो बहुत बड़ा सवाल था कि नहीं, बहुत ही गलत तरीके से वहां आवंटन हो गया और पैसे की लूट हो गई।
तो समझ में आता है कि केस बहुत बड़ा बनेगा। यहाँ जनहित याचिका के जरिए इनको घेरने की कोशिश हो रही है, आश्चर्य होता है। जरा देखिए क्या बताया जा रहा है कि उस मामले में याचिकाकर्ता शिवशंकर शर्मा के क्रेडेंशियल पर सवाल उठे थे। कोर्ट को यह बताया गया था कि प्रार्थी शिवशंकर शर्मा और सोरेन परिवार के साथ संबंध मधुर नहीं है और इस लिहाज से इस तरह की याचिका परेशान करने के लिए दायर की गई। हालांकि इस मामले में झारखंड हाईकोर्ट में भी कई तारीखों पर सुनवाई हुई। बाद में यह मामला सुप्रीम कोर्ट चला गया, जहां इसे खारिज कर दिया गया था। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो झारखंड हाईकोर्ट में जहां सीएम सोरेन के लिए कपिल सिब्बल खड़े हो गए हैं, अगर वो वहां पर केस सॉल्व कर देते हैं, इस तरफ सुप्रीम कोर्ट में जहां खुद सीएम सोरेन ने ईडी के खिलाफ मामला बनाया है और दलीलें पेश कर दी हैं, उसके बाद ईडी के लिए भी मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी, क्योंकि केस जो जुड़ा हुआ है आपस में इंटरकनेक्टेड है। ये अवैध खनन का मामला, खनन पट्टा आवंटन का मामला, ये सारे केस में सीएम सोरेन को जकड़ने की तैयारी है, लेकिन कोई मामला ठोस बन नहीं पा रहा। इस वजह से ईडी अब तक हेमंत सोरेन पर कोई कार्रवाई नहीं कर पाई। हेमंत सोरेन की सरकार गिराने के लिए तो चुनाव आयोग का लेटर भी राज्यपाल के पास पहुंच गया था, लेकिन वो लेटर खुला ही नहीं और आज तक लोग इंतजार कर रहे हैं। कुछ तो बात है इस सीएम महाशय में, तभी तो ये लोग जो हैं इनके चक्कर काट रहे हैं, इन्हें परेशान कर रहे हैं, लेकिन इनका इस वक्त कुछ बिगाड़ नहीं पा रहे हैं। और उलट सीएम सोरेन उतने ही चौड़े होकर सुप्रीम कोर्ट में ईडी के खिलाफ मामला बना डाले हैं। तो अब देखिए दोनों मामले में क्या फैसला आता है और कैसे झारखंड सीएम हेमंत सोरेन इन सब पर भारी पड़ते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।